Hello all, welcome to Success Tree. तो आज Success Tree में दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस किया जाएगा। पहला आपका टॉपिक रहेगा that is your Panchayati Raj institutions और सेकंड टॉपिक आपका रहेगा म्यूनिसिपैलिटी। आप लोगों को याद रहेगा स्टार्टिंग में हम लोगों ने जब शेड्यूल्स के बारे में डिस्कस किया था तब हम लोगों ने देखे थे दो शेड्यूल, एक आपका था शेड्यूल 11 और एक आपका था शेड्यूल 12। हम लोगों ने देखा था जो शेड्यूल 11 था वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किया गया था और जो शेड्यूल ट्वेल्थ था वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किया गया था। क्लियर? तो आज हम उन्हीं शेड्यूल्स या उससे रिलेटेड जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल हैं उनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्लियर? तो ध्यान रखना, म्यूनिसिपैलिटीज और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस पहले हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, संविधान के अंदर नहीं थे, इनको बाद में कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो है वो ऐड किया गया है। तो चलिए सबसे पहले पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के ऊपर चलते हैं। अब देखिए पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की अगर मैं बात करूंगा तो जो लोकल बॉडीज हैं, जैसे जो आपके पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं, म्यूनिसिपैलिटीज हैं, इनको हम लोकल बॉडीज के नाम से जानते हैं। इनके ऊपर लॉ पास करने की जो पावर है वो आपकी स्टेट लेजिस्लेचर के पास है। क्लियर? तो इसका मतलब है कि इनिशियल स्टेजेस के ऊपर अगर इनकी डेवलपमेंट या पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की अगर डेवलपमेंट होनी होगी, सबसे पहले हम पीआरआईज को डिस्कस कर रहे हैं, अगर पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की डेवलपमेंट होनी है तो वहाँ पे स्टेट लेजिस्लेचर को एक्टिवली पार्टिसिपेट करना पड़ना था। पर प्रॉब्लम ये थी कि स्टेट के पास उतने ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं थे, इवन कि उस टाइम पे आफ्टर इंडिपेंडेंस हमारा जो यूनियन था, हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी, उसके पास भी उतने ज़्यादा पैसे, उतने ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं हुआ करते थे जिनको वो यूज़ करके विलेज लेवल के ऊपर जो है वो आपका एक रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम या एक इलेक्शन सिस्टम जो है वो उसको बिल्ड कर सके। तो यही कारण था कि स्टार्टिंग में यूनियन जो थी वो एक तरह से पॉलिसीज बना देती थी, एक तरह से प्रोग्राम बना देती थी, लेकिन उसको इंप्लीमेंट करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो आपकी स्टेट गवर्नमेंट्स की थी और स्टेट गवर्नमेंट्स उसको ढंग से जो था वो अप्लाई नहीं कर पाते थे। जैसे कि सबसे पहले 1952 में जो यूनियन गवर्नमेंट थी उसने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, that is your या that was your community development programme. Again इसका मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी था विलेज लेवल के ऊपर सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना लोगों की। ये प्रोग्राम के बाद 1953 में आपका एक N E S that is national extension service जो है वो उसको लॉन्च किया गया, जिसके थ्रू अगेन पर्पस सेम था, बस यहाँ पे जो आपके B D O block development officers थे उनको अपॉइंट किया गया, जो पूरे के पूरे ब्लॉक की डेवलपमेंट करना, एक रूरल एरिया की डेवलपमेंट करना, उन ऑफिसर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की गई। ये ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया, कारण मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया। अब यूनियन गवर्नमेंट चाहती थी कि किस तरह से जो है वो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को बनाया जाए और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो कैसे उनको क्रिएट करे, कैसे उनको फ्रेम करे। तो इसके लिए यूनियन गवर्नमेंट ने अलग-अलग टाइम के ऊपर जो है वो अलग-अलग तरह की जो कमिटीज़ हैं उनकी फॉर्मेशन की। उसी तर्ज के ऊपर जो सबसे पहले बनाई हुई कमेटी थी, जिस टाइम पे आपके प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, उस कमेटी का नाम था बलवंत राय मेहता कमेटी, जो कि 1957 में फॉर्म की गई थी। इस कमेटी ने रिकमेंड किया कि जो हमारा पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं उनको तीन लेवल में, तीन टीयर में जो है वो एक तरह से डिवाइड किया जाए। वो तीन लेवल क्या रहेंगे? सबसे पहले लेवल रहेगा आपका that is your gram panchayat, उसके ऊपर दूसरा लेवल रहेगा आपका that is your panchayat समिति, और तीसरा लेवल रहेगा आपका जिला परिषद। क्लियर? जब भी इलेक्शन होंगे ग्राम पंचायत के तो ग्राम पंचायत के इलेक्शन होंगे आपके हमेशा डायरेक्ट इलेक्शन। जब पंचायत समिति के इलेक्शन होंगे वो इनडायरेक्ट इलेक्शन होंगे, मतलब जो ग्राम पंचायत में लोग इलेक्ट होके आए होंगे वही आगे पंचायत समिति में लोगों को इलेक्ट करके भेजेंगे। और जिला परिषद के लोग जो हैं वो भी आपके इलेक्टेड तो होंगे लेकिन वो भी इनडायरेक्टली इलेक्टेड होंगे, इनडायरेक्टली इलेक्टेड। क्लियर? मतलब जो आपके ब्लॉक के या ग्राम पंचायत के लोग हैं वो आगे जो है वो जिला परिषद वाले लोगों को जो है वो इलेक्ट करके भेजेंगे। क्लियर? जिन लोगों को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है उनको मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ, ठीक है। यहाँ से इस कंसेप्ट को समझ लो, बाद में इस चीज़ को फिर से नहीं बताऊंगा। जैसे फॉर एग्जांपल एक चीज़ मान लो, मान लो एक आपकी डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, मान लेते हैं एक आपकी डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है ए। क्लियर? अब इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो सबसे हाईएस्ट टीयर या सबसे बड़ा लेवल है वो कौन सा है? जिला परिषद। तो सबसे पहले तो इस पूरे की पूरी डिस्ट्रिक्ट को जो है वो हम लोग अलग-अलग जिला परिषद, कितने जिला परिषद के मेंबर यहाँ से चूज होके आएंगे उसमें डिवाइड कर देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने डिवाइड कर दिया एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो मतलब इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में टोटल जो जिला परिषद के मेंबर चूज होके आएंगे उसको मैंने छह अलग-अलग जिला परिषद की सीट्स में डिवाइड कर दिया। अब कहानी यहाँ पे समझ आया। अब देखो यही जो छह लोग हैं, यही जो छह लोग आपके आएंगे, यही छह लोग जो है वो बाद में अपना एक चेयरपर्सन, एक जिला परिषद बन जाएगी आपकी। इस जिला परिषद में कौन आ गए? ये छह लोग आगे सारे के सारे। यही छह लोग जो है वो किसी को आपस में से अपने में से एक चेयरपर्सन या अपना हेड जो है वो अपॉइंट करेंगे। तो पहला लेवल समझ आया। दूसरे लेवल पे क्या होगा, जिसको हम ब्लॉक लेवल बोलते हैं आजकल के टाइम पे, जिसको मैं यहाँ पे बलवंत राय के अकॉर्डिंगली जिसको पंचायत समिति कहा गया। अब पंचायत समिति का मतलब क्या होगा, अब मान लो एक आपका ये जिला परिषद है, that is suppose ये आपका एक जिला परिषद है। अब एक जिला परिषद को जो है वो हम लोग मल्टीपल अलग-अलग पंचायत समिति में डिवाइड करेंगे, मतलब सेकेंड लेवल में उसको डिवाइड कर रहे हैं। जैसे मान लो एक आ गया, दो, तीन और चार, तो उस तरह से अलग-अलग जिला परिषद जो है वो अलग-अलग आपकी पंचायत समितिज में जो है वो डिवाइड हो जाएगी। अब जब यहाँ पे पंचायत समिति का इलेक्शन होगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, तो यहाँ पे हर, अब देखो ये पूरे के पूरे पंचायत समिति जो है वो आपकी सेकेंड टीयर के ऊपर आ जाएगी। क्लियर? सेकेंड लेवल के ऊपर क्या आ गया आपका, पंचायत समिति आ गया। अब इसके बाद जो तीसरा लेवल आपका आ जाएगा, थर्ड लेवल आ जाएगा, वो जैसे एक ब्लॉक है, अब एक ब्लॉक के अंदर जो है वो आपको मल्टीपल ग्राम पंचायत जो है वो देखने को मिलेगी। तो इस तरह से हर एक जगह, हर एक जिला परिषद में जो है वो आपको मल्टीपल ग्राम पंचायत जो है वो देखने को मिल रही है। कहानी समझ आ रहा है यहाँ पे? तो इस तरह से जो है वो हम लोग पूरे डिस्ट्रिक्ट को जो है वो तीन तरह से डिवाइड करते हैं। फिर से समझिए, सबसे बड़ा लेवल आ जाएगा जिला परिषद, उसके बीच में ब्लॉक लेवल आ जाएगा या जिसको पंचायत समिति का नाम दिया गया, और बिल्कुल सबसे छोटा लेवल आ जाएगा जिसको हम कहेंगे that is your gram panchayat. Clear? तो बलवंत राय ने कहा कि जो आपका ग्राम पंचायत वाला लेवल होगा, मतलब जो बिल्कुल सबसे छोटा लेवल होगा, वहाँ पे डायरेक्ट इलेक्शन होंगे, मतलब आप लोग वोट डालोगे। उसके बाद के जो बाकी दो टीयर या बाकी जो आपके लेवल हैं वहाँ पे आपके इनडायरेक्ट इलेक्शन होंगे, मतलब जो ग्राम पंचायत के लोग हैं वही आगे आने वाले लोगों को जो है वो एक तरह से इलेक्ट करेंगे। ये आपका बलवंत राय मेहता कमेटी की जो थी वो रिकमेंडेशन थी। और उसके साथ बलवंत राय ने कहा कि जो आपका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है उसको जिला परिषद का जो है वो चेयरमैन बना दो, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को पता है कि किस तरह से पूरे के पूरे इस डिस्ट्रिक्ट का जो है वो आप लोगों ने डेवलपमेंट करना है, कितना पैसा, किस तरह के प्रोग्राम, किस तरह की स्कीम्स है, ये जिला, ये आपका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से बेटर कोई नहीं जान सकता है। तो ये आपकी बलवंत राय मेहता कमेटी की रिकमेंडेशन थी। आसान भाषा में एक चीज़ याद रखना बस यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बलवंत राय मेहता ने कहा कि जो आपका पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है उनको तीन लेवल में ब्रेक करो, पहला ग्राम पंचायत, सेकंड पंचायत समिति एंड थर्ड is your जिला परिषद। क्लियर? बस ये चीज़ ध्यान रखना। उसके बाद आ जाएगी आपकी अशोक मेहता कमेटी, जिसको 1977 में जो है वो एस्टेब्लिश किया गया था। इस कमेटी को तब बनाया गया जब आपके मोरारजी देसाई जो थे वो आपके प्रधानमंत्री बने थे। इस कमेटी की रिकमेंडेशन बलवंत राय मेहता कमेटी से थोड़ी सी डिफरेंट थी। अशोक मेहता कमेटी ने क्या कहा, देखिए यार अशोक मेहता कमेटी उतनी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाई क्योंकि दो तीन साल तक ही आपकी जो नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट थी वो रही थी, उसके बाद इसकी ये कमेटी आपकी इरेलीवेंट हो गई थी। लेकिन फिर भी इसके अंदर जो रिकमेंडेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, काफ़ी अच्छी रिकमेंडेशन है, जिनकी रिफ्लेक्शन आपको बाद में पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के अंदर देखने को मिलेगी। साथ में एक और चीज़ यहाँ पे बता देता हूँ कि जब बलवंत राय मेहता कमेटी की रिकमेंडेशन आई 1957 में, उसकी रिकमेंडेशन के बाद जो है वो सबसे पहले राजस्थान में जो आपकी नागौर है वहाँ पे, राजस्थान में जो नागौर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे जो है वो सबसे पहले पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो थे उनको एस्टेब्लिश किया गया नागौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर 1959 में, सेकेंड अक्टूबर 1959। और उसके बाद जो सेकंड स्टेट आपकी बनी that was Andhra Pradesh. तो बलवंत राय मेहता को मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं थी, पर क्योंकि इसने रिकमेंडेशन दे दी और लोकल बॉडीज़ बनाने की जो पावर है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास है, तो जिस स्टेट को लगा उस स्टेट ने जो है वो अपने अपने लॉज या अपने अपने एक्ट जो थे वो पास किए। जैसे राजस्थान के बाद तमिलनाडु आया, वेस्ट बंगाल आया, ठीक है, अलग अलग स्टेट्स ने उसको जो है वो सबसे पहले, वैसे ध्यान रखना सीक्वेंस पे सबसे पहले राजस्थान है, फिर आपका आंध्र प्रदेश है, उसके बाद आपके जो है वो तमिलनाडु था, उसके बाद आपका वेस्ट बंगाल था, तो महाराष्ट्र था। अलग अलग स्टेट्स ने जो है वो बलवंत राय मेहता कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को बनाने की कोशिश की, लेकिन वो उतने ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाए। अगेन कारण चाहे वो आप विल मान लो या आप रिसोर्सेज की कमी मान लो, कोई भी उसका कारण हो सकता है। उसके बाद आ जाइए second is your Ashok Mehta committee, जो कि 1977 में बनाई गई। अशोक मेहता कमेटी ने कहा कि पूरे का पूरा जो आपका डिस्ट्रिक्ट है उसको सिर्फ दो लेवल में ब्रेक करो। क्लियर है? एक आपका आ जाएगा district level that is your जिला परिषद, और दूसरा आ जाएगा that is your मंडल परिषद या मंडल पंचायत, जहां पे ग्रुप ऑफ विलेजेस को कंबाइन कर दिया जाएगा। तो अशोक मेहता ने तीन टीयर या तीन थ्री लेवल कैटेगराइजेशन की बात नहीं की, इसने सिर्फ दो लेवल कैटेगराइजेशन की बात की। तो पहली चीज़ तो ये लोग आप ध्यान रखना।
दूसरी चीज़ जो थी वो देखिए, जो पुराना बलवंत राय और अशोक मेहता में डिफरेंस क्या था कि जो एग्जीक्यूटिव बॉडी थी बलवंत राय ने वो कहा था कि पंचायत समिति हो जो कि मिडिल लेवल की अथॉरिटी है, और जो जिला परिषद क्योंकि वो थोड़ा गाँव से दूर है, वो डिस्ट्रिक्ट में लोग बैठेंगे तो वो सिर्फ एडवाइस करे और सुपरवाइज करे कि जो पंचायत समिति है वो ढंग से काम कर रही है या नहीं कर रही है। बट जब अशोक मेहता कमेटी की रिकमेंडेशन आई तो इसने कहा कि जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है वो जिला परिषद होनी चाहिए और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट में प्लानिंग करने की और अपनी पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने की। इसके साथ साथ अशोक मेहता ने कहा कि एक मिनिस्टर होना चाहिए जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए for the development of Panchayati Raj institutions. उसके साथ इसने कहा कि अगर तुम चाहते हो सच में कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो है वो डेवलप करे तो उनको टैक्स लगाने की पावर दो ताकि उनके अपने खुद रिसोर्सेज, खुद मनी जो है वो जनरेट कर सके, जिसको वो अपने डेवलपमेंट के ऊपर जो है वो क्या कर सके, खर्च कर सके। इसके साथ जो आपका अशोक मेहता कमेटी थी इसने कहा था कि न्याय पंचायत होनी चाहिए जिसको एक क्वालिफाइड जज जो है वो प्रिजाइड करे, क्लियर है, ताकि पंचायत की डेवलपमेंट हो सके। इसके साथ साथ इसने इन्होंने कहा था कि ट्रिब्यूनल्स होने चाहिए। ट्रिब्यूनल्स का मतलब सिंपल सा ये है कि अगर मान लो किसी तरह का कोई जो है वो डिस्प्यूट हो जाता है तो उसको सॉल्व करने के लिए। उसके साथ जो था वो इसने ये कहा था कि जो आपका एस सीज और एस टीज़ हैं, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स हैं, उनकी पॉपुलेशन के बेसिस के ऊपर जो है वो उनके लिए सीट्स को रिजर्व करना चाहिए। क्लियर है। तो कहीं ना कहीं जो है वो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा रिकमेंडेशन जो है वो इनकी देखने को मिलेगी अशोक मेहता कमेटी की। क्लियर। इसके बाद आपकी 1985 में एक कमेटी आएगी, that is that was your G V K Rao committee. G V K Rao committee जो थी, इस कमेटी ने यही कहा था कि जो सबसे ज़्यादा पावर दी जाए वो दी जाए जिला परिषद को, जिस तरह से जो कि अशोक मेहता कमेटी की भी रिकमेंडेशन थी। इसने कहा था कि जितने भी डेवलपमेंटल प्रोग्राम है वो सारे के सारे प्रोग्राम जो है वो जिला परिषद की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए उसको एक तरह से फ्रेम करने की या उस उन प्रोग्राम्स को बनाने की। और उसके साथ साथ इसने कहा था कि एक नई पोस्ट क्रिएट करो, that was your district developmental commissioner, और वो आपका जिला परिषद का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होगा जो कि एक आई ए एस रैंक का अधिकारी होगा। क्लियर है। तो मोरल है जीवी के राव कमेटी, बस इतना ध्यान रखिए, जीवी के राव कमेटी जो तो भी किसके साथ आपकी एसोसिएटेड थी, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के साथ। उसके बाद 1986 में एक कमेटी बनेगी जिसका नाम होगा एल एम सिंघवी कमेटी। इस कमेटी के बारे में एक बात ध्यान रखना, 1986 में राजीव गांधी गवर्नमेंट के द्वारा इस स्पेसिफिक कमेटी को बनाया गया था। ये पहली कमेटी थी जिसने रिकमेंड किया था कि जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशनली रिकॉग्नाइज्ड करना पड़ेगा, मतलब उनको कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस देना पड़ेगा ताकि हर स्टेट जो है वो उसको अप्लाई करें। और उसके साथ साथ जो है वो पंचायती राज सिस्टम के अंदर आपको फेयर एंड फ्री इलेक्शन जो है उनको एक तरह से इम्पोज करना पड़ेगा। साथ में इसने कहा कि जो विलेजेस हैं उनको कंबाइन किया जाए, रीऑर्गेनाइज किया जाए ताकि जो आपकी ग्राम पंचायत की फॉर्मेशन है उनको ज़्यादा वायबल बनाया जाए। इसके साथ साथ जो ट्रिब्यूनल, जो भी आपके इलेक्शन डिस्प्यूट्स होंगे उनको सॉल्व करने के लिए जो हैं वो जुडिशियल ट्रिब्यूनल जो हैं उनकी फॉर्मेशन की जाए। आसान भाषा में सबसे ज़्यादा इसकी एल एम सिंघवी कमेटी की जो रिकमेंडेशन थी वो ये थी कि इसने कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की बात की थी कि जो आपके पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस थे इनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देना चाहिए। क्लियर? लेकिन जो जब कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट आई सबसे पहले, ये वो कमेटी जिसने रिकमेंड किया कि कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दो, लेकिन जो सबसे पहले जिस कमेटी की रिकमेंडेशन के इमीडिएटली बाद कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट होने लगी उस कमेटी का नाम था, ये ध्यान रखेंगे सब लोग, की रिकमेंडेशन के बाद, थुंगटन कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद जो है वो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन की में एक अमेंडमेंट जो है वो प्रपोज की गई, that was your sixty fourth constitutional amendment bill. और ये जो sixty fourth constitutional amendment bill था ये आपका पास नहीं हो पाया। ये वैसे लोकसभा में तो पास हो गया था 1989 में, लेकिन राज्यसभा ने इसको अप्रूव नहीं किया था। तो इस तरह से जो पहली कोशिश थी पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देने की, वो कोशिश जो थी वो आपकी फेल हो गई। इसके बाद नरसिम्हा राव गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट को प्रपोज किया और जब सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट को प्रपोज किया उस अमेंडमेंट को पास कर लिया गया पार्लियामेंट के द्वारा और वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हुई जिसके थ्रू जो आपके पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस थे इनको जो है वो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला। अब एक चीज़ ध्यान रखना, जैसे ही पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस मिलेगा तो उसके थ्रू जो है वो आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक नया पार्ट ऐड होगा, that was your part nine of the constitution, जिसका नाम है दी पंचायत, और इसमें आर्टिकल 243 से लेके आर्टिकल 243 ओ तक जो है वो मेंशन किया गया है। तो 243 से 243 ओ जितने भी आर्टिकल्स है वो सारे के सारे आपके पंचायती राज इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड हैं। क्लियर? यहाँ तक कहानी समझ आ रहा है सबको? अब यहाँ पे एक बात समझिए कि जब पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की बात की जाएगी, ये चीज़ शायद मैंने आपको फिर पहले भी बोली, फिर से रिपीट करता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा गया कि पूरा स्ट्रक्चर कैसा होगा पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस का। अब क्योंकि जो लोकल गवर्नेंस है वो आपका स्टेट लेजिस्लेचर के पास है, स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है, तब यहाँ पे जब स्ट्रक्चर बन गया तो उसके बाद हर एक स्टेट ने अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग एक्ट जो है वो पास किया। जैसे हिमाचल प्रदेश ने हिमाचल प्रदेश पंचायती राज एक्ट 1994 पास किया, पंजाब ने पंजाब पंचायती राज एक्ट 1994 पास किया, हरियाणा ने किया, उसी तरह से बाद में उन्होंने म्यूनिसिपैलिटीज़ के लिए भी एक्ट पास किए। तो स्टेट गवर्नमेंट एक्ट पास करेगी, उसके थ्रू कुछ वो ऐसी चीज़ें डालेगी जो कि इन आर्टिकल्स के अंदर नहीं मौजूद हैं। पर क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन को समझने के लिए हमें सिर्फ इन आर्टिकल्स या जो इंपॉर्टेंट पॉइंट संविधान के अंदर है उन्हीं को ही हमने अंडरस्टैंड करना है, इसके लिए हम लोगों को स्टेट के एक्ट को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
ये मैं आप लोगों के साथ इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि आप लोग कहोगे बाद में काफ़ी लोग कि हमारी स्टेट में तो ऐसा नहीं होता है, हमारी स्टेट में ऐसा होता है। लेकिन ध्यान रखना, तुम्हारी स्टेट में जो डिफरेंट चीज़ हो रही होगी वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं लिखी होगी, वो तुम्हारी स्टेट ने अपनी मर्जी से की होगी। ध्यान रखना, स्टेट अपनी मर्जी से वही करेगा जो जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा है। जहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में कह, कह दिया कि डायरेक्ट इलेक्शन होने हैं तो वहाँ पे डायरेक्ट इलेक्शन होंगे ही होंगे। और जहाँ कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा कि स्टेट लेजिस्लेचर will decide कि किस तरह से टैक्स की डिस्ट्रीब्यूशन होगी, तो स्टेट लेजिस्लेचर जब एक्ट पास करेगा तब वहाँ पे वो डिसाइड करेगा कि किसको जो है वो कितना परसेंट या कितना पंचायतों को जो है वो परसेंट टैक्स जो है वो शेयर करना है या कौन कौन सी टैक्सेशन की पावर जो है वो डिवॉल्व करनी है। कहानी समझ आई यहाँ पे थोड़ी सी? तो हो सकता है स्टेट टू स्टेट वेरी हो, लेकिन जो चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन में वो हर स्टेट में आपकी कॉमन देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले जो है वो हमारा पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में आपको सबसे पहले कुछ चीज़ों का पता होना चाहिए। पहला आपको पता होना चाहिए that is your ग्राम सभा, कि ग्राम सभा का मतलब क्या होता है। देखिए, ग्राम सभा का सिंपल सा मतलब है, आप सब लोग जो गाँव के होंगे उनको थोड़ा आइडिया होगा, जो नहीं है वो सुन लीजिए। मान लो कोई एक विलेज है, ठीक है, कोई आपकी एक विलेज असेंबली है जहाँ पे हो सकता है एक गांव है, दो गांव है, तीन गांव है, चार गांव है, पांच गांव है। ये पॉपुलेशन टू पॉपुलेशन वेरी करता है। जैसे हर स्टेट बोलती है कि एक ग्राम पंचायत जो है वो आपकी 2000 पॉपुलेशन से बनेगी, चार से बनेगी, पाँच से बनेगी। कई विलेजेस के इतनी पॉपुलेशन है कि वहाँ पे एक ही गाँव की एक पूरी पंचायत बन जाती है, लेकिन कई जगहों पे ऊपर जो हिली एरियाज है वहाँ पे पॉपुलेशन थोड़ी सी कम है, तो वहाँ पे चार पाँच गाँव मिल के जो है वो आपकी एक ग्राम पंचायत बनाते हैं। तो सिंपल सी बात आप समझिए, ग्राम सभा का मतलब सिंपल सा क्या रहेगा, जो जो वोटर्स उस स्पेसिफिक एरिया के अंदर जो है वो हम लोगों को देखने को मिलेंगे। क्लियर है, चाहे वो एक गांव है चाहे वो दस गांव है। क्लियर, जो जो एलिजिबल वोटर्स हैं वो सारे के सारे जो है वो ग्राम सभा का पार्ट माने जाएंगे। और ध्यान रखना, जो ग्राम सभा है इसकी हर महीने जो है वो मीटिंग होती है एक दो बार, और जब मीटिंग इसकी होती है तो हर वोटर वहाँ पे जा सकता है और अपने जो रिप्रेजेंटेटिव उसने चूज़ किए हैं उनसे सवाल पूछ सकता है कि आप बताओ कौन से प्रोग्राम को कैसे इंप्लीमेंट कर रहे हो, यहाँ पे रोड बनना चाहिए था, यहाँ पे रोड क्यों नहीं बना। तो आपका जो लोकल बॉडीज़ हैं ये डायरेक्ट अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के सबसे बेस्ट इंस्टीट्यूशंस हैं। अनफॉर्चुनेटली उतने अच्छे ढंग से इनको इंप्लीमेंट नहीं किया जाता है, लेकिन जहाँ पे पंचायतें काम करती हैं वहाँ पे बहुत ही बढ़िया काम पंचायतों के द्वारा किया जाता है। और ध्यान रखो, जब मैं पंचायत शब्द यूज़ कर रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं जो प्रधान है उसी की बात कर रहा हूँ। जब मैं पंचायत शब्द यूज़ कर रहा हूँ तो पंचायत का मतलब है क्योंकि पंचायत के तीन टीयर हैं आपके, थ्री लेवल ऑफ पंचायत हैं। सबसे पहले कौन सी आएगी, अब देखो यहाँ पे भी आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा है there should be three tier system. तो थ्री टायर सिस्टम का मतलब क्या रहेगा आपका कि यहाँ पे आपका सबसे नीचे आपका आ जाएगा अगेन विलेज लेवल, उसके बाद आपका आ जाएगा इंटरमीडिएट जिसको कई जगह ब्लॉक कहा जाता है, और उसके ऊपर आपका आ जाएगा that is your district level जिसको आप लोग जिला परिषद के नाम से जानते हो। ये वही कंसेप्ट है जो कि हमने पहले डिस्कस किया। पर एक चीज़ यहाँ पे देखिए, अगर मान लो किसी स्टेट की पॉपुलेशन जो है वो आपकी लेस देन टू ट्वेंटी लैक्स है, तो वहाँ पे जो आपका इंटरमीडिएट लेवल है वो नहीं होगा, वहाँ पे दो ही लेवल होंगे, फर्स्ट आपका विलेज लेवल और दूसरा आपका जिला परिषद लेवल। अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे आएगा कि जो आपके मेंबर्स होंगे विलेज लेवल पे, अब देखो यहाँ पे एक गांव है, ये आपका एक विलेज लेवल आ जाएगा, विलेज लेवल में अलग-अलग रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे, जैसे मान लो आपका एक विलेज है, एक विलेज लेवल है, वहाँ पे विलेज में जो है वो अलग अलग मेंबर्स होंगे, एक एक मेंबर आ गया, दो आ गया, तीन आ गया, चार आ गया, पाँच आ गया, फिर वो अपना एक चेयरपर्सन चूज़ करेंगे। तो जो आपके मेंबर होंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इनको आप लोग आसान भाषा में कहते हो, ये सिर्फ मैं लोएस्ट लेवल की बात कर रहा हूँ, इसको आप कहते हो पंच। अब जब ये अपना चेयरपर्सन चूज करेंगे उसको क्या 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 जाएगा, आप सरपंच कहोगे, उसको प्रधान कहा जाएगा। क्लियर है चेयरपर्सन को। उसी तरह से जो इंटरमीडिएट लेवल होगा वो भी अपने अलग अलग दस पंद्रह लोग चुन लिए, वो सारे के सारे लोग अपने लिए भी एक चेयरपर्सन चूज करेंगे। उसी तरह से जो आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल होगा वहाँ पे भी अलग अलग आपके जिला परिषद के लोग आएंगे, वो भी अपने लिए जो है वो एक क्या चूज करेंगे, चेयरपर्सन चूज करेंगे। तो पहला समझ आया, एक है मेंबर्स और एक है चेयरपर्सन। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो लिखा है वही हर हर जगह पे आप लोगों को देखने को मिलता है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर देखो लाइन क्या लिखी है कि all the members are directly elected. तो चाहे वो विलेज लेवल के मेंबर्स की बात है, चाहे वो इंटरमीडिएट लेवल के मेंबर्स की बात है, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट लेवल के मेंबर्स की बात है, सारे के सारे लोग जो हैं वो डायरेक्टली इलेक्टेड हैं। समझ आई कहानी की नहीं आई? क्लियर? और दूसरी बात यहाँ पे देखो, and chairperson of the intermediate and district level is elected indirectly from the elected members. मतलब जो इंटरमीडिएट लेवल के इलेक्टेड लोग होंगे या जो आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल के इलेक्टेड लोग होंगे या अपने में से किसी को इलेक्ट करके चेयरपर्सन बना देंगे, जिसको हमने क्या कहा, इनडायरेक्ट इलेक्शन। और लास्ट लाइन देख लो क्या है, and the village level chairperson is elected is determined by the state government. वहां की राज्य सरकार डिटरमाइन करेगी कि जो विलेज लेवल के ऊपर आप चेयरपर्सन अपॉइंट करोगे, जिसको मैंने सरपंच या प्रधान का नाम दिया, उसका इलेक्शन कैसे होगा। क्या उसका इलेक्शन इनडायरेक्ट होगा, मतलब पहले पांच पंच चूज किए जाएंगे, वो किसी को अपने में से जो है वो अपना ये किसी को जो है वो सरपंच चूज करेंगे या प्रधान चूज करेंगे या चेयरपर्सन चूज करेंगे, या चेयरपर्सन के भी अलग से इलेक्शन होंगे। तो नॉर्मली आप लोग देखना कि जो पंच आपका विलेज लेवल के ऊपर जो आपका चेयरपर्सन होता है उसके आप लोगों को डायरेक्ट इलेक्शन देखने को मिलते हैं, लेकिन वो इनडायरेक्ट भी हो सकते हैं। कहानी समझ आया? देखो बड़ा ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा होगा तो टेंशन मत लेना, इतनी गहराई में आज तक आया नहीं है, इवन यूपीएससी जो आपके एग्जाम है उनमें भी नहीं, बाकियों में भी नहीं पूछा है, लेकिन फिर भी लिखी चीज़ तो आपको समझ आनी चाहिए। क्लियर? अगर नहीं कोई प्रॉब्लम रहेगा तो एक और LECTURE रखूंगा मैं, जहाँ पे कुछ मिसलिनियस टॉपिक्स जो है वो डिस्कस किए जाएंगे, वहाँ पे इसको फिर से रिवाइज करवा दूंगा। क्लियर? अच्छा हाँ, और लास्ट LECTURE का एक डाउट था, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, याद आ गया मेरे को, कि जो जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख था, तो देखिए यार जो जम्मू एंड कश्मीर था उसके लिए जे एंड के का जो आपका रीऑर्गेनाइजेशन बिल था उसके अंदर मेंशन था कि जो जम्मू एंड कश्मीर है उसके लिए जो लेजिस्लेटिव असेंबली बनाई जाएगी। क्लियर है? तो जे एंड के के बिल जो पास हुआ था पार्लियामेंट के द्वारा, हमने देखा भी था लास्ट LECTURE में कि जो आपका यूनियन टेरिटरी रहेगा वहाँ पे आपका parliament has the power to decide on the legislature. जैसे पार्लियामेंट ने यूनियन टेरिटरी एक्ट 1963 पास किया था, उसी तरह से जो Jammu and Kashmir reorganisation bill था या एक्ट था 2019 का, उसमें जो है वो जम्मू एंड कश्मीर के लिए जो है वो आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रावधान किया गया है। वापस आइए, अब नेक्स्ट आ जाएगा रिजर्वेशन का। अब यहाँ पे समझ लेना, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा है एस सी, एस टीज और जो O B C that is backward classes जो रहेंगी उनकी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंगली डिसाइड किया जाएगा कि उनको कितनी परसेंट सीट्स जो है वो रिजर्व करनी है। अगर ज़्यादा पॉपुलेशन होगी तो ज़्यादा सीट्स इन लोगों के लिए रिजर्व होगी, कम पॉपुलेशन होगी तो कम सीट्स रिजर्व होंगी। लेकिन एक चीज़ कॉमन है कि जो वुमेन है उनके लिए वन थर्ड सीट्स जो है वो आपकी रिजर्व रहेंगी ही रहेंगी। क्लियर है? चाहे वो एस सीज हैं उनके अंदर भी वन थर्ड है या ओवरऑल सीट्स हैं उनमें भी जो वन थर्ड सीट्स हैं वो आपकी वुमेन के लिए आपकी रिजर्व्ड है। फिर से रिपीट करता हूँ, S C, S T, O B C determine करेगा पॉपुलेशन टू पॉपुलेशन कि ज़्यादा है तो होगी रिजर्व, नहीं है तो नहीं होगी। लेकिन जो वुमेन है उनकी इरिस्पेक्टिव ऑफ कास्ट उन वुमेन की जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं वो आपकी वन थर्ड हमेशा ही रहेंगी ही रहेंगी। उसके साथ अगर मैं ड्यूरेशन की बात करूंगा तो पाँच साल की ड्यूरेशन आपके पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की होती है। और अगर मान लो, अ, उनको, उनको डिसॉल्व कर दिया जाता है, कोई, अ, आपका प्रधान वगैरह जो है वो रिज़ाइन कर देता है, तो उस पर्टिकुलर टाइम पे जो वो विद इन सिक्स मंथ, छः महीने के अंदर अंदर जो इलेक्शन वहाँ पे करवाने पड़ेंगे। लेकिन ये कोई मैंडेटरी नहीं है, पर फिर भी आपको पता होना चाहिए। एज जो है वो ट्वेंटी वन ईयर्स है, इक्कीस साल का एज है, ट्वेंटी वन ईयर्स एज, जैसे हमने देखा था लोकसभा में पच्चीस साल होता है, यहाँ पे इलेक्शन फाइट करने का जो एज है that is your twenty one years. और लास्ट आपका आ जाएगा that is your state election commission. अब यहाँ पे ढंग से समझिए, हम लोगों ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में देखा था और तब हमने देखा था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है उसकी, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है vice president, president, parliament, state legislature के इलेक्शन करवाना। लेकिन जो आपके पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस है वहां पे इलेक्शन करवाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपकी किसकी है, स्टेट इलेक्शन कमीशन की। समझ आई कहानी? स्टेट इलेक्शन कमीशन थोड़ा डिफरेंट है, election commission of India different है। क्लियर? पंचायत और म्यूनिसिपैलिटी के इलेक्शन कौन करवाता है? आपका स्टेट इलेक्शन कमीशन करवाता है। अब एक चीज ध्यान रखना है यहाँ पे, जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है इसकी जो अपॉइंटमेंट होगी वो गवर्नर के द्वारा की जाएगी, लेकिन जब स्टेट इलेक्शन कमीशन के रिमूवल की बारी आएगी तो स्टेट इलेक्शन कमीशन का रिमूवल उसी तरह से किया जाएगा जिस तरह से हम लोगों ने समझा था जुडिशरी के अंदर हाई कोर्ट के जज को रिमूव किया जा रहा था। मतलब स्टेट इलेक्शन कमीशन को अपॉइंट करना तो आसान है, लेकिन उसको उसकी पोजीशन से हटाना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि हम लोगों को पता है कि जजेस को हटाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, जहां पे पार्लियामेंट को स्पेशल मेजोरिटी के साथ रेजोल्यूशन पास करते पड़ते हैं। समझ आया स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में? चलिए उसके बाद जो है वो पावर एंड फंक्शंस क्या रहेंगी, जो आपका स्टेट लेजिस्लेचर है वो डिसाइड करेगा कि कौन-कौन सी पावर जो हैं, कौन-कौन सी टैक्स से रिलेटेड पावर जो हैं वो आपने पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को देनी है। उसके साथ फाइनेंस कमीशन रहेगा कि जो टैक्स की डिवोल्यूशन किस तरह से होगी हर पाँच साल में। वही सेम कंसेप्ट है जो कि फाइनेंस कमीशन का हम लोगों ने कंसेप्ट देखा था, जहाँ पे पाँच साल फाइव इयर्स के लिए फाइनेंस कमीशन अपॉइंट किया जाता था प्रेसिडेंट के द्वारा। उसी तरह से गवर्नर के द्वारा जो है वो स्टेट फाइनेंस कमीशन बोल लो इसको, स्टेट फाइनेंस कमीशन की अपॉइंटमेंट होती है फाइव इयर्स के लिए, जो ये रिकमेंड करता है कि किस तरह से जो है वो पंचायती या पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो है उनका जो फाइनेंसेस है उनको ज़्यादा बेटर किया जा सके, या किस तरह का जो शेयर है या किस तरह का डिवोल्यूशन होना चाहिए फंड्स का in between state and your panchayats.
उसके बाद एक बात ध्यान रखना कि यूनियन टेरिटरीज में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जाएगा या नहीं जाएगा, ये प्रेसिडेंट के द्वारा डिसाइड किया जाएगा। हमने देखा है कि यूनियन टेरिटरीज के ऊपर जो कंट्रोल है वो आपका किसका है, प्रेसिडेंट का है। तो प्रेसिडेंट डिसाइड करेगा कि इसको किस तरह से अप्लाई करना है या करना है या नहीं करना है। क्लियर है? इसके साथ साथ एक चीज़ ध्यान रखना कि जो आपका पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं ये आपके नागालैंड, मेघालय और मिजोरम में एक्सटेंड नहीं होते हैं। इसके साथ साथ जो आपके शेड्यूल एरियाज़ थे, हम लोगों ने देखा था स्पेशली जो आपका schedule five, schedule six, schedule area, tribal areas थे, वहाँ पे भी आपका पंचायती राज एक्ट जो है वो या जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल आपकी अमेंडमेंट है उसको एक्सटेंड नहीं किया जाता है। और ये उसके बाद जो आपके मणिपुर जहाँ पे आपके डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स एग्जिस्ट करती हैं वहाँ पे भी इसको एक्सटेंड नहीं किया जाता है। उसके साथ साथ जो दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट है वेस्ट बंगाल की, क्लियर है, जहाँ पे आपकी गोरखा हिल काउंसिल एग्जिस्ट करती है, वहाँ पे भी इस स्पेसिफिक अमेंडमेंट को एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। डन। पर एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, लेकिन पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो इन एरियाज में इस अमेंडमेंट को या इन प्रोविजंस को कुछ मॉडिफिकेशन के साथ जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकती है। यही कारण है पार्लियामेंट ने एक एक्ट पास किया है, that is your PESA act, that is your PESA act. PESA act जो है वो Panchayati Raj extension schedule areas act, ये एक्ट जो था वो आपका पास किया गया है ताकि आपका जो है वो आपका या panchayat extension to the schedule area, sorry panchayat extension to the schedule area act, इसको पास किया गया है कौन से शेड्यूल के लिए, जो जो हम लोगों ने देखी थी, जो जो स्टेट्स आपकी फिफ्थ शेड्यूल के अंदर आती थी। अब जल्दी से कमेंट करिए शाबाश कि फिफ्थ शेड्यूल जो है उसके अंदर कौन-कौन सी स्टेट्स थी या कितनी स्टेट्स थी, अगर आपको कौन-कौन सी स्टेट्स के बारे में नहीं पता है। तो पार्लियामेंट ने जो है वो इन स्पेसिफिक पार्ट्स को एक्सटेंड किया है, पर क्योंकि वो आपके एक तरह से शेड्यूल एरियाज हैं जहाँ पे ट्राइबल पॉपुलेशन है, ट्राइबल पॉपुलेशन को एक स्पेसिफिक प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, तो यही कारण है कि जो आपका पेसा एक्ट है, पेसा एक्ट के अंदर जो आपके प्रोविजंस किए गए हैं, ये पेसा एक्ट जो था वो आपका 1996 में पास किया गया था। तो पेसा एक्ट के अंदर जो प्रोविजन है वो मोर और लेस आपके ट्राइबल पॉपुलेशन की जो नीड्स हैं, ट्राइबल पॉपुलेशन की एक तरह से जो आपकी आइसोलेशन है या जो बाहर से इंट्रूजन उनके ऊपर कम है, उसको काफ़ी हद से हद तक जो है वो प्रोटेक्ट करके रखता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लो वहाँ पे पेड़ काटना है, फॉरेस्ट काटना है, है ना, फॉरेस्ट एरिया काटना है, तो अब आपको वहाँ के पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो है वो वहाँ से एक तरह से परमिशन लेनी पड़ेगी। क्लियर है? या आसान भाषा में जो भी काम वहाँ पे, स्पेशली जो कन्वेंशनल, ट्रेडिशनल या उनके कल्चर से रिलेटेड कोई अगर पॉलिसी है, कोई काम है, तो वहाँ पे आपको उन स्पेसिफिक पंचायत से, जो आपके उन एरियाज़ की पंचायत है, वहाँ से स्पेशल परमिशन लेनी पड़ेगी। तो मोर और लेस यहाँ पे जो इन्वॉल्वमेंट है उसको काफ़ी हद तक जो है वो आपका यूज़ किया जाता है। क्लियर? तो देखिए ये था हमारा किसके बारे में, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के बारे में। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आ जाएगा that is your municipalities. Clear? Municipalities, municipalities के लिए हम लोगों को पता है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जब वो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट की गई थी, seventy fourth constitutional amendment act pass किया गया था 1992 में, जिसके थ्रू एक नया पार्ट कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐड हुआ था, that was your part A, part nine A.
और म्यूनिसिपैलिटीज़ के बारे में हम लोगों को आर्टिकल 243 पी से लेके आर्टिकल 243 जेड जी तक जो है वो पता चलता है। इतना ज़्यादा डिटेल में याद करने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ समझा रहा हूँ आप लोगों को। हमारे देश के अंदर सबसे पहले जो म्यूनिसिपैलिटी बनी थी वो 1687-88 के अंदर मद्रास में बनी थी। उसके बाद 1726 में दो आपकी म्यूनिसिपैलिटीज़ बनी थी, एक बनी थी आपकी बॉम्बे के अंदर और एक बनी थी आपकी कलकत्ता के अंदर। एक छोटा सा और बना देता हूँ, जो हमारे यहाँ पे जो लोकल गवर्नेंस है या जो आपकी लोकल अर्बन गवर्नेंस है, जिसका बाद में हम लोगों ने म्यूनिसिपैलिटी का नाम दिया, उनको सबसे ज़्यादा डेवलप करने का जो श्रेय दिया जाता है वो दिया जाता है आपका किसको, लॉर्ड रिपन को। तो यही कारण है कि जो लॉर्ड रिपन है उनको आप father of local governance in India भी या local self governance in India भी कहा जाता है। क्लियर? डन। अब देखिए वापस आइए। अब देखिए, अब एक चीज़ यहाँ पे देखते हैं कि जो आपकी लोकल सेल्फ गवर्नेंस है उसके बारे में क्या-क्या प्रोविजंस हैं। अब ये थोड़ा सा आसान है, यहाँ पे अलग-अलग टीयर नहीं है। यहाँ पे डिसाइड किया जाएगा कि पहली बात देखिए, जो आपके पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस है वो रूरल एरियाज़ के लिए हैं, जो म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं वो आपके अर्बन एरियाज़ हैं। म्यूनिसिपैलिटीज़ अलग-अलग तरीके से कैटेगराइज्ड है कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली और बाकी और तरीकों से भी कैटेगराइज्ड है, उनको बाद में डिस्कस करते हैं। जैसे मान लो एक आपका बहुत बड़ा अर्बन एरिया है, एक आपका थोड़ा सा स्मॉल अर्बन एरिया है, एक आपका वो वाला अर्बन एरिया है जो अभी अभी ट्रांजिशन में है। ट्रांजिशन में मतलब अभी वो रूरल था, अब रूरल से धीरे धीरे टाउन की तरफ जो है वो मूव कर रहा है, मतलब वहाँ पे अर्बन एम्यूनिटीज़ आनी शुरू हो गई हैं। तो जो सबसे बड़ा रहेगा म्यूनिसिपैलिटी उसको कहेंगे हम लोग that is your municipal corporation. जो थोड़ा छोटा रहेगा that is that was your that is your municipal council. और जो बिल्कुल ट्रांजिशन में रहेगा वो आपकी रहेगी नगर पंचायत। तो इस तरह से हम तीन हिस्से से म्यूनिसिपैलिटीज़ को डिवाइड करते हैं। बड़ा urban area corporation, medium size छोटा एरिया काउंसिल, बिल्कुल छोटा एरिया जो ट्रांजिशन में है that is your Nagar panchayat. Clear? तो पहली तो चीज़ ये ध्यान रखो। दूसरी चीज़, अब देखो यहाँ पे जो हमने पहले पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के बारे में पढ़ा, सेम चीज़ यहाँ पे रिपीट होगी, तो बड़ा ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा हमें समझने में। दूसरी चीज़ क्या है कि जो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स की पॉपुलेशन या आपकी बैकवर्ड क्लासेस के लिए रिजर्वेशन है वो उनकी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंगली होगी और वो स्टेट लेजिस्लेचर या गवर्नमेंट के द्वारा डिसाइड किया जाएगा। तीसरा देखो कॉमन है, वुमेन की जब रिजर्वेशन की बात आएगी तो वन थर्ड रिजर्वेशन जो है वो वुमेन के लिए रखी जाएगी। इलेक्शन कंडक्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? स्टेट इलेक्शन कमीशन की। सेम कंसेप्ट हमने अभी रिवाइज किया, स्टेट इलेक्शन कमीशन गवर्नर के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा। स्टेट इलेक्शन कमीशन की जो रिमूवल है वो पावर किसके पास होगी आपकी, या उसको किस तरह से रिमूव किया जाएगा, जिस तरह से हाई कोर्ट के जज को रिमूव किया जाता है। जो फाइनेंशियल मैटर्स होंगे उनको देखने के लिए स्टेट फाइनेंस कमीशन की अपॉइंटमेंट की जाएगी। जो टेन्योर होगा आपका म्यूनिसिपैलिटीज़ का वो आपका पाँच साल का होगा, क्लियर है। और जैसे ही उनकी डिसोल्यूशन हो जाती है तो छः महीने के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने पड़ेंगे, ध्यान रखना ये कंपलसरी नहीं है। उसके साथ साथ जो है, अब देखो यहाँ पे पता क्या होता है, जैसे मान लो एक आपका म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है, हम लोग क्या करते हैं इस म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को जब वो अलग अलग वार्ड्स में डिवाइड कर देते हैं।
अलग अलग वार्ड्स में डिवाइड कर दिया। अब इन वार्ड के जो मेंबर्स रहेंगे, अब हर एक वार्ड का जो अपना अपना वार्ड मेंबर आएगा। अब इस पूरे की पूरी कॉरपोरेशन का एक चेयरपर्सन होगा, उस चेयरपर्सन को कुछ भी कह सकते हैं, कई जगह प्रेसिडेंट कहा जाता है, कई जगह मेयर कहा जाता है, क्लियर है। अब देखो चेयरपर्सन जो है, अब ये स्टेट लेजिस्लेचर डिसाइड करेगा कि जो चेयरपर्सन है उसके डायरेक्ट इलेक्शन होंगे या इनडायरेक्ट इलेक्शन होंगे। डायरेक्ट इलेक्शन हो रहे होंगे, इसका मतलब है कि जब लोग अपने वार्ड मेंबर को चूज कर रहे होंगे तब वो पूरे एरिया के लिए अपने मेयर के लिए भी वोट डाल रहे होंगे। और जब इनडायरेक्शन हो, इनडायरेक्ट इलेक्शन अगर वहां पे लिखा है तो वहां पे क्या है, पहले सारे के सारे वार्ड मेंबर चूज होंगे और फिर वो वार्ड मेंबर जो है वो किसी को अपने में से किसी को या जो लॉ के अंदर लिखा है उसको जो है वो मेजोरिटी के साथ क्या बना देंगे, मेयर बना देंगे या प्रेसिडेंट बना देंगे, या अलग अलग स्टेट की मर्जी है उसने कौन सी डेजिग्नेशन वहां पे दी हुई है। और एक चीज़ ध्यान रखना कि अगर मान लो किसी पर्टिकुलर म्यूनिसिपैलिटी, अब देखो जब मैं म्यूनिसिपैलिटी शब्द यूज़ कर रहा हूँ तो वो कॉर्पोरेशन भी हो सकती है, काउंसिल भी हो सकती है और नगर पंचायत भी हो सकती है। अगर मान लो किसी म्यूनिसिपैलिटी की जो टोटल पॉपुलेशन है वो तीन लाख से ज़्यादा है, तो वहाँ पे क्या होगा कि आपकी वार्ड कमिटीज़ भी बन सकती है। वार्ड कमिटीज़, क्योंकि अब पॉपुलेशन ज़्यादा है, ज़्यादा वार्ड्स बने हैं तो उतने ज़्यादा मीटिंग में पार्टिसिपेट नहीं हो सकता है, हर एक मेंबर नहीं बोल सकता है, तो वहाँ पे वार्ड कमिटीज़ बनाई जाएंगी। उस वार्ड कमेटी का जो चेयरमैन होगा वो अपने पूरे जो पाँच छः लोगों को जो रिप्रेजेंट कर रहा होगा उनके बिहाफ पे जब म्यूनिसिपैलिटी की या कॉरपोरेशन या काउंसिल की मीटिंग हो रही होगी तब अपना पॉइंट जो है वो उनके सामने पेश करेगा। समझ आया? तो म्यूनिसिपैलिटी समझना थोड़ा सा आसान है। उसके बाद लास्ट देख लीजिए, that is your sorry, हाँ यस। अब देखिए म्यूनिसिपैलिटी के अंदर दो और चीज़ें आती हैं, एक आपकी आ जाती है district planning committee. District planning committee, अब देखो पूरी डिस्ट्रिक्ट है, उसके अंदर अर्बन एरियाज में म्यूनिसिपैलिटीज़ होंगी, रूरल एरियाज में पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस होंगे। अब पूरी डिस्ट्रिक्ट का जब प्लान बनेगा तब वहाँ पे म्यूनिसिपैलिटी और पंचायत दोनों के लोगों को इन्वॉल्व किया जाता है और पूरे डिस्ट्रिक्ट का एक प्लान तैयार किया जाता है। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना, जो four by fifth of total members हैं, जो आपके four by fifth of total members हैं, ये मेंबर जो रहेंगे आपके कौन मेंबर होंगे, ये आपके मेंबर जो हैं वो इलेक्ट किए जाएंगे among the elected members of panchayat and municipalities. मतलब जो म्यूनिसिपैलिटीज में इलेक्ट होके लोग आए या पंचायत में इलेक्ट होके लोग आए, अगर मान लो आपके टोटल जो हैं वो सौ लोग हैं, तो सौ में से जो अस्सी लोग हैं वो आपके पंचायत या म्यूनिसिपैलिटीज़ के इलेक्टेड लोग ही होने चाहिए डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी के अंदर। मतलब अस्सी परसेंट लोग जो है वो इनके इलेक्टेड होने चाहिए। डन। उसी तरह से मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी, अगर मान लो कोई एक ऐसा एरिया है जहां पे मेट्रोपॉलिटन सिटी भी या मेट्रोपॉलिटन एरिया भी आ रहा है, मेट्रोपॉलिटन एरिया वो है जहां पे पॉपुलेशन आपकी दस लाख से ज़्यादा है और उसको जो आपका सेंसस है उसके अंदर मेट्रोपॉलिटन सिटी जो है वो डिक्लेयर किया गया है। तो मान लो कोई एक ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जिसके अंदर मेट्रोपॉलिटन एरिया भी आ रहा है, वहां पे आपकी मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी बनेगी और मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी का भी काम वही होगा जो डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी का काम है कि एक ऐसा डेवलपमेंटल प्लान बनाना जिसमें पूरे के पूरा जो आपका मेट्रोपॉलिटन एरिया है उसको डेवलप किया जा सके।
यहाँ पे जो कमेटी बनेगी, यहाँ पे जो टोटल रिप्रेजेंटेशन है वो टू थर्ड हो जाती है। तो टू थर्ड मेंबर जो हैं उस स्पेसिफिक कमेटी के, that is your metropolitan committee, वो आपके या तो पता ही है कि चेयरपर्सन ऑफ पंचायत वो तीनों टीयर में से कौन से टीयर जो है उसके चेयरपर्सन को इन्वॉल्व किया जा रहा है। मोर मोर और लेस ये जिला परिषद के लोग जो हैं वो आपके मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी का जो है वो मेंबर बनते हैं। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर मान लो मेट्रोपॉलिटन एरिया नहीं है तो डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी बनेगी, जहाँ पे फोर बाई फिफ्थ मेंबर जो है वो आपके वही होंगे जो पंचायतों में या आपके म्यूनिसिपैलिटीज़ में इलेक्ट होके आए होंगे। अगर मान लो मेट्रोपॉलिटन एरिया है तो वहाँ पे उस स्पेसिफिक एरिया में मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी बनेगी, जहाँ पे आपकी म्यूनिसिपैलिटी के लोग भी आ सकते हैं या जो आपके पंचायतों के चेयरपर्सन होंगे, जो हेड होंगे, जो उन लोगों के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, वो ही वहाँ पे जो है वो मेंबर बन सकते हैं। और वो मिनिमम कितना या मैक्सिमम कितना होना चाहिए, वो आपका होना चाहिए टू थर्ड। टू थर्ड से कम नहीं हो सकता, उससे ज़्यादा कितना भी हो सकता है। क्लियर? तो समझ आया कहानी। अब लास्ट देखिए, अगर मैं अर्बन लोकल बॉडीज़ की बात करूंगा तो काउंसिल्स, कॉरपोरेशंस और नगर पंचायत के अलावा भी कुछ आपकी ऐसी अथॉरिटीज़ हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक आपकी है town area committee. Town area committee जो है वो वहाँ पे बनाई जाएगी जहाँ पे आपका जो है वो एक तरह से हमें एक ऐसा एरिया दिख रहा है, एक ऐसा टाउन दिख रहा है जिसकी मोर और लेस करैक्टरिस्टिक्स जो है वो प्रॉपर अर्बन करैक्टरिस्टिक्स हैं, लेकिन पॉपुलेशन वाइज जो वो शायद वो आपका जो पंचायती राज या म्यूनिसिपैलिटी एक्ट है उसको सेटिस्फाई नहीं कर रही है। तो उन स्पेसिफिक एरियाज में जो आपका एक्ट पास किया जाएगा स्टेट के द्वारा, स्टेट के एक्ट के द्वारा किसी भी स्पेसिफिक टाउन में टाउन एरिया कमेटी जो है उनको अपॉइंट किया जा सकता है। टाउन एरिया कमेटी जो वो उसी तरह का जो काम करेंगे जिस तरह का काम जो है वो आपका म्यूनिसिपैलिटीज़ करती है, पर इनके पास जो थोड़े से काम है वो कंपेरेटिवली कम रहेंगे। जैसे इनके पास जैसे रोड का काम आ गया, लाइटिंग का काम आ गया, क्लियर है, या आपका ड्रेनेज का काम आ गया, तो उस लार्ज स्केल के ऊपर जितना म्यूनिसिपैलिटीज़ के पास पावर होती है उतनी पावर शायद इनके पास नहीं रहेगी, लेकिन उसके बावजूद फिर भी ये म्यूनिसिपैलिटीज़ की तरह ही काम करेंगे एक ऐसे टाउन में जो म्यूनिसिपल एक्ट के अंदर म्यूनिसिपैलिटी नहीं डिक्लेयर हुआ है, मतलब काउंसिल, कॉर्पोरेशन या नगर पंचायत नहीं डिक्लेयर हो पाया है। इलेक्टेड होंगे, क्योंकि अब वो कॉन्स्टिट्यूशनल जो आपका अमेंडमेंट है that is that is your seventy fourth amendment, उसके थ्रू जो है उनको अपॉइंट नहीं किया जा रहा है। दूसरा आ जाइए that is your cantonment board. अगर मैं कैंटोनमेंट बोर्ड की बात करूंगा तो देखो जैसे आप लोगों ने देखा है कि काफ़ी हमारे कैंट्स बने हैं जहां पे सिविलियन पॉपुलेशन भी रहती है और मिलिट्री वाले लोग भी हैं। अब वहाँ पे तुम लोग जो है वो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट को डायरेक्टली इंप्लीमेंट नहीं कर सकते हो, पर उसके साथ साथ जो सिविलियन पॉपुलेशन है उनके ऊपर कंट्रोल करने के लिए, उनको बेसिक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए एक आपका अर्बन लोकल गवर्नेंस वाला इंस्टीट्यूशन चाहिए। तो जहाँ पे आपके कैंट्स एरिया है वहाँ पे कैंटोनमेंट बोर्ड जो है वो बनाया जाता है और कैंटोनमेंट बोर्ड आपके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आते हैं, क्लियर है। और यहाँ पे आपका जो कमांडिंग ऑफिसर होता है वही इस कैंटोनमेंट बोर्ड का जो वो चेयरमैन है, और इसकी जो फॉर्मेशन है वो पार्लियामेंट के द्वारा पास किए हुए एक्ट के अंदर है, that is your cantonment act 2006। देखो यार है कुछ नहीं, एक ऐसा टाउन, एक ऐसा एरिया एक ऐसा छोटा सा स्मॉल टाउन जो जहाँ पे कॉरपोरेशन काउंसिल और पंचायत नहीं है, वहाँ पे हम लोग जो है वो टीएसी बना देते हैं, that is town area committee, town area committee. और वहाँ पे कैसी पावर होगी, कैसे मेंबर्स इलेक्ट होंगे, ये पूरी पावर जो है वो आपकी स्टेट गवर्नमेंट के पास होती है। एक ऐसा एरिया जहाँ पे आप अगेन उसको कॉरपोरेशन काउंसिल नहीं कह सकते हो क्योंकि वो आर्मी मिलिट्री के साथ जो है वो जुड़ा हुआ है, कैंट एरिया है, कैंटोनमेंट बोर्ड है, तो वहाँ पे जो सिविलियन पॉपुलेशन है उसको लोकल गवर्नेंस के बेनिफिट्स प्रदान करने के लिए तुम लोग उस स्पेसिफिक एरिया को कैंटोनमेंट बोर्ड बना देते हो। कैंटोनमेंट बोर्ड की जो फॉर्मेशन है वो कैंटोनमेंट एक्ट 2006 के अंदर होती है। उसी तरह से आप क्या जाएंगे पोर्ट ट्रस्ट, जो कि पोर्ट एरिया जैसे मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, जहाँ पे आपके पोर्ट्स बने हैं, तो पोर्ट ट्रस्ट को बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है दो काम करना, एक तो पोर्ट्स को प्रोटेक्ट करना और उसके साथ साथ जो बेसिक सिविक एम्यूनिटीज़ हैं जो कि अगेन एक लोकल गवर्नेंस या म्यूनिसिपैलिटीज़ की पावर रहती हैं वो प्रोवाइड करना। एक ध्यान रखना चीज़, जो पोर्ट ट्रस्ट हैं वो आपके पार्लियामेंट के द्वारा बनाए जाते हैं। क्लियर है? डन। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ध्यान रखो। टाउन एरिया में भी एक्ट पास हुआ, कैंटोनमेंट बोर्ड में एक्ट पास हुआ, पोर्ट ट्रस्ट में एक्ट पास हुआ। और कभी-कभी आपके नोटिफाइड एरिया कमेटी वो है जहाँ पे नॉर्मल आपका जो एग्जीक्यूटिव है, जो मिनिस्टर है, वो सिर्फ नोटिफाई कर देता है कि इस स्पेसिफिक एरिया में जो है वो हम लोग एक अर्बन लोकल गवर्नेंस का इंस्टीट्यूट, आप एक अपना लोकल गवर्नेंस, अर्बन गवर्नेंस का जो इंस्टीट्यूशन है उसको बना रहे हैं। अगेन होगा वो म्यूनिसिपैलिटी की तरह, पर पावर वगैरह उसके पास कम होगी। वो पावर किसी एक्ट के थ्रू या कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू नहीं डिसाइड की जाएगी, वो मिनिस्टर एग्जीक्यूटिव खुद डिसाइड करेगा कि उसको किस लिमिट तक, किस हद तक जो है वो पावर्स प्रदान करनी है। तो जैसे जो नोटिफाइड एरिया कमेटी आएगा, इसके लिए कोई आपका एक्ट जो है वो पास नहीं किया जाएगा, तो ना ये आपका एक तरह से स्टैट्यूटरी होगा, ना ही आपका जो है वो एक तरह से आपकी ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होगी। और इसको किस तरह से अपॉइंट करना है, लोग नॉमिनेटेड होंगे, इलेक्टेड होंगे, ये सारा का सारा जो है वो आपका एग्जीक्यूटिव के द्वारा डिसाइड किया जाएगा। आसान कर रहा हूँ। लोकल बॉडीज हमने देखा, काउंसिल, कॉरपोरेशन, नगर पंचायत, वो पढ़ चुके हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशनल एक के बेसिस के ऊपर जो वो स्टेट लेजिस्लेचर उनको प्रदान करेंगे आपको। इसके अलावा टाउन एरिया कमेटी स्टेट के द्वारा बनाई जा सकती हैं, ठीक है, एग्जीक्यूटिव के द्वारा नोटिफाइड एरिया कमेटीज बनाई जा सकती है, जो वही काम करेंगे जो म्यूनिसिपैलिटीज करती हैं, कम या ज़्यादा हो सकता है। पोर्ट ट्रस्ट और कैंटोनमेंट बोर्ड्स बनाए जाएंगे जो यूनियन पार्लियामेंट के द्वारा जो है वो एक्ट पास करके या एक्ट के एक्ट्स के थ्रू जो है वो उनकी फॉर्मेशन या क्रिएशन की जाती है। क्लियर? तो ये सारे के सारा जो इन्फॉर्मेशन था वो हमारा था पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस और म्यूनिसिपैलिटीज़ के बारे में। डन। बाकी हम लोग कुछ मिसलिनियस टॉपिक्स हैं जैसे लैंग्वेजेस वगैरह के बारे में है, उनको जो है कुछ अमेंडमेंट्स हैं उनके बारे में जो है वो हम एक LECTURE में डिस्कस करेंगे, एक और LECTURE बचा है। इसके साथ अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई टॉपिक बच चुका है जो क्लास में नहीं कवर हुआ है, आप लोग जो है वो कमेंट सेक्शन के अंदर डाल दीजिए, चैट के अंदर डाल दीजिए, हम लोग जो है वो नेक्स्ट LECTURE में उन चीज़ों को भी इंटीग्रेट कर लेंगे। क्लियर? और जो हिंदी वाले बच्चे हैं उनके जो नोट्स हैं वो हम लोगों ने टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर कर दिए हैं, आप लोग जो है वो वहाँ से अपने नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो। आज का LECTURE यहीं पे ही मैं ख़त्म कर रहा हूँ। थोड़ा सा टेक्निकल हो सकता है लेकिन अगेन फिर भी आपने इसको समझने की कोशिश करनी है। आज के लिए काफ़ी है। Thank you, धन्यवाद।